अगर हम रुप देखें तो एक अच्छी बात यह हुई है कि न्यू एक्सपाइजी शुरुवात होने के बाद हमने लास्ट ट्रेडिंग डे को भी हमने देखा कि बहुत जादा कोई जो एक शॉर्ट ट्रेंड बना वा था काफी समय से वहाँ पे कोई फर्दर डेवलप्में देखने को नहीं मिलाया और बजाल थोड़ा सा स्टेबिलाइज होता वा दिखा है तो मुझे लगता है कि एक दोनों ही इंडेक्स में एक रिबाउंड का एक्सपेक्टेशन है और मुझे लगता है कि इसमें बैंक निफ्टी एक लीडिंग इंडेक्स हो सकता है जहां पे अच्छा उचाल हमें आने वाले दिनों में आताव अधिक सकता है तो इसलिए मैं आज एक दिगज बैंक के साथ जाओंगा और मुझे लगता है कि SDFC बैंक पे हमें एक लॉंग ट्रेड इनिशेट करना चाहिए और SDFC आईसे से दोनों कोई अगर हम देखें तो बहुत इंसर्शन में देखा था कि एक अच्छा डेटा पॉइंट भी बना था और प्राइस अक्षिन में भी हमें रिवर्सल देखने को मिला था तो मुझे लगता है कि इसमें एक लॉंग ट्रेड इनिशेट करें और ऑप्शन के तूप 1540 के स्ट्राइक का जो कॉल ऑप्शन है उसको खरीदने किदाय है यहाँ पर लक्ष होगा 44 रुपे का स्टॉप लास मेंटेन करें 25 रुपे और यही ट्रेड अगर हम फूचर के तूप बनाते हैं तो 1540 का फूचर में टारगेट होगा और 1475 पर एक स्टॉप लास मेंटेन करें तो आज का पिक होगा HDFC बैंक